आज हम सिखेंगे यह बहुत ही सुन्दर सा और बहुत ही इजी निटिंग पैटर्न इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में ढाल सकते हैं लेडिस कार्णियर में, लेडिस जैकेट में, लेडिस शर्ग में, गल्स टॉप में, बच्चों के स्वेट में, जैंट साफ स्वेट में डाल सकते हैं तो दिखिए, फ्रंट साइड से यह इस तरह से दिखता है और बैक साइड से यह इस तरह से दिखता है तो friends इस design को बनाने के लिए जो इस चीज चाहिए होंगे वो 6 के multiple से होंगे plus 4 फंदे extra रखने होंगे और यह जो design है total 6 raw का design है And friends if you want to learn this pattern in English language then please subscribe me another English channel and link is in description box please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe me another channel for more videos So let's start यह देखे यहाँ पर मैंने 22 फंदे लिये हैं 18 फंदे 6 के multiple से लिए है plus 4 फंदे extra लिए है 2 फंदे side में design को equal करने के लिए और 2 फंदे stitch के होंगे और base देने के लिए 2 raw उल्टे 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 फंदों के साथ बुनकर निकाल लिए है तो चलिए बनाते हैं इसकी first row है और right side है stitch slip करेंगे repeat pattern start करेंगे फंदे 2 फंदे उल्टे बनाएंगे 1, 2 धागा पिछे करेंगे आगे की side से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे जाई डालेंगे 2 फंदे slip करेंगे 1, 2 back loop से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे यह देखे है मारा एक pattern complete हो गया इसमें हमने 2 फंदे उल्टे बनाएं 2 फंदों का एक फंदा बनाया फिर जाई डाली और 2 फंदों का एक फंदा बनाया फिर से इस pattern को repeat करेंगे 2 फंदे उल्टे 1, 2 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे आगे की side से जाई डालेंगे 2 फंदे slip करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे धागा आगे करेंगे फिर से दो फंदे उल्टे धागा पीछे आगे की साड़ से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे जाई डालेंगे दो फंदे सिलिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा, आगे करेंगे, लास्ट में दो फंदे उल्टे, वन, टू, ऐसे सिधा बना लेंगे, फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है, सैकिंड रॉ है, रॉंग साइड, इस रॉ में जो फंदे जैसे दिखाए देंगे, हर ब दो फंदे सीधे वने, तीन फंदे उल्टे, फिर से, दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, त्री, धागा पीछे दो फंदे सीधे, वन, टू, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, त्री, धागा पीछे लास्ट में दो फंदे सीधे, वन, टू, राइड साइड ऐसे लिप करेंगे रपीट पैटन स्टाट करेंगे धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे वन तू धागा पिछे अब एक फंदा सीधा बनेंगे जाई डालेंगे वन एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू एक फंदा सीधा यह देखे हमारा एक पैटन कम को और पीट करेंगे धागा आगे दो फंदे उल्टे वन टू एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू एक फंदा सीधा फिर से धागा आगे दो फंदे उल्टे वन टू धागा पीछे एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन एक फंदा धागा आगे लास्ट के दो फंदे उल्टे वन टू एस्टी सीधा बना लेंगे थर्ड रो कम्प्लीट हो गई है फूर्थ रो है रॉंग साइड जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे एस्टी सिलिप करेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे धागा आगे 5 फंदे उल्टे 1, 2, 3, 4, 5 ये देखे हमारा एक पैटन कम्प्लीट हो गए है तो हमने दो फंदे सीधे बने 5 फंदे उल्टे 2, 4, 5 फिर से पैटन रपीट करेंगे दो फंदे सीधे 1, 2, 5 फंदे उल्टे 1, 2, 3, 4, 5 धागा पीछे फिर से दो फंदे सीधे 1, 2, 5 फंदे उल्टे 1, 2, 3, 4, 5 धागा पीछे लास्ट में दो फंदे सीधे एस्टिच उल्टा बना लेंगे रो 5 राइड साइड अब देखे एस्टिच स्लिप करेंगे रपीट पैटन स्टार्ट करेंगे धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे 1, 2 धागा पीछे एक फंदा सीधा फिर देखे यहाँ पर हमारे पास तीन फंदे हैं पहले हम आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे अब एक फंदा ड्रॉप करेंगे अभी हमने दोनों फंदे ड्रॉप नहीं करने हैं एक फंदा ड्रॉप करेंगे अब फिर से यह वाला फंदा लेंगे और नेक्स फंदा दोनों फंदों को स्लिप करेंगे 1, 2 और बैक लूप से दो फंदों का एक फ दागा पिछे एक फंदा सीधा, आगे की साइट से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा ड्रॉप करेंगे, फिर से वही फंदा एक लेंगे और दो फंदे स्लिप करेंगे, वन, टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर से पैटरन पीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन, टू, धागा पिछे, एक फंदा सीधा, आगे की साइट से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा ड्रॉप करेंगे, दो फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, लास्ट के तीन फंदे, दो फंदे उल्टे, वन, टू, ऐसी सीधा बना लेंगे, फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है, six रो है, wrong sign, इस रो में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे, वैसे ही बनाएंगे, दो फंदे सीधे, one, two, तीन फंदे उल्टे, फोर सॉरी, four फंदे उल्टे, two, three, four, ये देखे हमारा एक पैटन कंप्लीट हो गई, असमें हमने दो फंदे सीधे बने, four फंदे उल्टे, two, four, फिर से दो फंदे सीधे, one, 1, 2, 4 फंदे उल्टे 1, 2, 3, 4, दो फंदे सीधे 1, 2, 4 फंदे उल्टे 1, 2, 3, 4, लास्ट में 3 फंदे हैं, दो फंदे सीधे 1, 2, S-tich उल्टा बना लेंगे, यह देखे, 6-row complete हो गई है, और हमारा pattern भी complete हो गया है, फिर से हम इसे first draw से start करेंगे, तो दिखिए कैसे करेंगे, first draw right side, as we slip करेंगे, repeat pattern start करेंगे, दो फंदे, उल्टे, one, two, धागा पीछे, आगे की साइट से दो फंदों का, एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे, slip करेंगे, back loop से दो फंदों का, एक फंदा बनाएंगे, फिर से धागा, ये देखिए हमारे एक pattern complete हो गया, फिर से धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, one, two, धागा पीछे, आगे की साइट से दो फंदों का, एक फंदा बनाएंगे, डालेंगे, दो फंदे, slip करेंगे, back loop से दो फंदों का, एक फंदा बनाएंगे, last में दो फंदे उल्टे, one, two, ऐसे सिधा बना लेंगे, ये दिखिए, फिर से हमारा pattern, first row से start हो गया है, ऐसे ही बार-बार हम इसकी one, two, six row repeat करते जाएंगे, और ये pattern बनकर इस तरह से दिखन लगेगा, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज का आडगन में, लेडी जैकिट में, जैन साफ साटर, फुल स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में डाल सकते हैं, तो friend, आप भी इसे बनाएए, और अपने experience हमारे साथ share कीजिए, अगर आपको हमा